जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आप सभी ने कहा था कि palace queen humsafar की जर्नी को फिर से चैनल में वापस आना चाहिए, तो आप लोगों के रिक्वेस्ट पे एग्जैक्टली एक साल बाद अब palace queen humsafar की जर्नी आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं, जिसमें हम लोग उदयपुर से बैंगलोर तक यात्रा करने वाले हैं। ट्रेन वडोदरा, मुंबई, पुणे, हुबली के रास्ते बैंगलोर तक जाती है। तो इस जर्नी को आप लोग मेरे साथ एंजॉय कीजिए। ये एक क्विक जर्नी होने वाली है जिसमें आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो उम्मीद करता हूँ आप ये वीडियो एंड तक देखेंगे।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज की हमारी स्पेशल जर्नी होने वाली है उदयपुर से लेकर बैंगलोर तक, वो भी palace queen humsafar express में। तो आज की जर्नी होने वाली है काफ़ी एक्साइटिंग और अब से कुछ ही समय में हम लोग उदयपुर से चलने वाले हैं। Palace queen Humsafar platform number 8 पर खड़ी है, डोर सभी उसके लॉक हैं और जैसे ही ट्रेन वहां से चलती है मैं आपको ट्रेन का इंटीरियर्स दिखाऊंगा और साथ ही साथ हम लोग उदयपुर से बैंगलोर तक इस पूरी जर्नी को एंजॉय करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये है हमारी palace queen humsafar का इंटीरियर, जो कि काफ़ी शानदार है। बहुत बढ़िया पर्दे लगे हुए हैं आपकी प्राइवेसी के लिए और ताकि सन के आने से धूप ना आ पाए अंदर। और HUMSAFAR ट्रेन के बारे में तो आप एक बात जानते ही होंगे कि 8 सीटर होती हैं पर कूप, पर केबिन सॉरी। तो चलिए, आपसे कुछ ही समय में हम लोग चलने वाले हैं उदयपुर स्टेशन से। इस जर्नी को अब हम लोग एंजॉय करते हैं।
दोस्तों, palace queen humsafar का नंबर है 19667। ट्रेन उदयपुर से रात 9:10 पर चलती है और ट्रेन में टोटल 16 AC 3 tyre के कोचेस लगे हुए हैं, साथ में एक पेंट्री कार और 2 जनरेटर कार लगे हुए हैं। और ट्रेन रात के अंधेरे में उदयपुर से अब निकल चुकी है। दोस्तों, हाल ही में आप लोग को मैंने मारवाड़ से मावली तक की अपनी यात्रा दिखाई थी, जिसमें हम लोग मावली जंक्शन पहुंचे थे एक मीटर गेज ट्रेन में। ये वही रेलवे स्टेशन है, यहाँ पे palace queen humsafar का स्टॉप तो नहीं है। रात 9:55 के आसपास ट्रेन मावली जंक्शन को स्किप करती है। उसके बाद चित्तौड़गढ़ होते हुए रतलाम के रास्ते वडोदरा सुबह 7 बजे तक ट्रेन पहुंच जाती है। और आज हमारी ट्रेन सही समय से थोड़ा जल्दी चल रही है और 9:35 पे इसने मावली को स्किप कर लिया है। हमारी बेहतरीन सुबह की शुरुआत होती है एक कप चाय से, और जो बाहर के नज़ारे थे वो बहुत ही खूबसूरत थे और साथ में खेत खलिहान के जो व्यूज़ हैं, इन सभी चीज़ों को एंजॉय करते हुए मैं अपनी आगे की जर्नी की ओर बढ़ रहा था, क्योंकि ये पहली बार था मेरे सेक्शन का एक्सपीरियंस।
Bandra Haridwar Dehradun express.
और दोस्तों सुबह हम लोग पहुंचे Vadodara railway station. Vadodara railway station में ट्रेन का अराइवल सुबह 7:24 AM का है और आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने वतवा शेड का WDS shunter locomotive खड़ा हुआ है। काफ़ी प्यारा लगता है लोकोमोटिव सामने से देखने में। और साथ में हमारे तुगलकाबाद शेड का WAP 7 locomotive भी खड़ा हुआ है। अगर वडोदरा रेलवे स्टेशन आपकी ट्रेन सुबह पहुंच रही है तो आपको मेथी भजिया, आलू बोंडा, वड़ा पाव जैसी बहुत सारी चीज़ें स्टेशन में देखने को मिल जाएंगी और इनको ट्राई आप ज़रूर कीजिएगा। और साथ में अगर आप लोग बाकी टाइम में पहुंच रहे हैं तो समोसे, पूरी कचौड़ी जैसी चीज़ें भी आपको स्टेशन में मिल जाती हैं। और IRCTC का जो स्टॉल है यहाँ पर, उसका भी खाना सुनने में आया है कि काफ़ी अच्छा होता है, तो अगर आपको मौका मिले तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
दोस्तों हम लोग वडोदरा जंक्शन पहुंच चुके हैं और चलिए देखते हैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट क्या अवेलेबल है।
दोस्तों हमारा ब्रेकफास्ट आ चुका है और चलिए इस ब्रेकफास्ट को खाने के बाद देखते हैं Ahmedabad Mumbai central double decker का ओवरटेक, जो कि अब से कुछ ही समय में palace queen humsafar को होने वाला है। तो दोस्तों एक बार फिर मौका मिला है आप लोग को नर्मदा माता के दर्शन कराने का। हम लोग अभी स्किप कर रहे हैं काफ़ी अच्छी रफ्तार में भरूच जंक्शन को। जैसे हमारी ट्रेन भरूच जंक्शन को पार करेगी आप लोग देख पाएंगे महाविशालकाय नर्मदा माता को। और पानी बहुत ज़्यादा भरा हुआ था नर्मदा माता में और आपको ब्रिज दिखना अब शुरू हो गया होगा। तो चलिए आप लोग एंजॉय कीजिए हाई स्पीड स्किप को और ब्रिज से गुजरती हमारी palace queen humsafar, जिसमें WDP 4D locomotive लगा हुआ है। काफ़ी कमाल का ट्रैक साउंड आने वाला है, तो ईयरफोन लगा लीजिए क्योंकि मेटालिक ब्रिज अब आ चुका है।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये ब्रिज, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और ऐसे ब्रिज में अगर अप एंड डाउन ट्रैक में ट्रेनों की क्रॉसिंग हो जाए तो अलग ही मज़ा आएगा। खैर हम इस बार इतने लकी नहीं थे, पर हो सकता है फ्यूचर में हमें ऐसी चीज़ें ज़रूर देखने को मिले। इस ब्रिज को मैंने कई बार क्रॉस किया है, जैसे दर्शन एक्सप्रेस से, तेजस एक्सप्रेस से और भी बहुत सारी ट्रेनों से, इसलिए ब्रिज काफ़ी यादगार है मेरे लिए और काफ़ी विशाल भी है। ये तो आप लोग देख के समझ ही गए होंगे। तो अगर आप लोगों ने कभी इस ब्रिज को पार किया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा।
दोस्तों, किम नाम के रेलवे स्टेशन में हमारी ट्रेन लूप लाइन पे आ चुकी है और अब से कुछ ही समय में Ahmedabad Mumbai central double decker express हमें ओवरटेक करने वाली है इस लूप लाइन से। दोस्तों, डबल डेकर हमें ओवरटेक करके जा चुकी है। आपको यह धमाकेदार ओवरटेक कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए, अब से कुछ ही समय में हम यहाँ से निकलने वाले हैं और पहुँचेंगे सूरत जंक्शन।
दोस्तों अब हमारी ट्रेन धीरे धीरे सूरत रेलवे स्टेशन भी पहुंच चुकी है। सामने मुंबई से अहमदाबाद के बीच चलने वाली शताब्दी एक्सप्रेस यहां से डिपार्चर के लिए यानी अपने रवाना होने के लिए तैयार खड़ी है। ट्रेन का सूरत में अराइवल 9:45 AM का है और हम लोग अब सूरत रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं।
दोस्तों, अगर आपकी ट्रेन सूरत रेलवे स्टेशन से गुजर रही है तो खमन और आलू बोंडा ट्राई करना बिल्कुल ना भूलेगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपकी जर्नी को और इंटरेस्टिंग बना देंगी। दोस्तों, अब समय आ चुका है वलसाड रेलवे स्टेशन को स्किप करने का, और वलसाड रेलवे स्टेशन पहुंचने से पहले ही आपको बहुत सारे कोचेज़ लाइन से बाहर की ओर खड़े दिखाई देंगे। जैसे अभी हमारे सामने HCPV के कोचेज़ हैं, पीछे उनके आप देख सकते हैं कि LHB rakes खड़े हुए हैं किसी ट्रेन के, जिनका नाम तो मैं अभी यहाँ से नहीं पढ़ पा रहा हूँ, पर बहुत सारे रेक्स खड़े होते हैं वलसाड रेलवे स्टेशन पहुँचने से पहले। आप लोग एंजॉय कीजिए वलसाड स्किप को। दोस्तों, समय आ चुका है रेल फैंस के फेवरेट स्पॉट यानी वैतरना के ब्रिज को पार करने का, जो काफ़ी लबालब भरा हुआ है भयंकर बारिश के कारण, और लोग फिर भी इस ब्रिज से बड़ी ही आसानी से गुजर रहे हैं। इसको एज ए पाथ यूज़ किया जाता है। रेल ब्रिज होने के साथ साथ हर दिन यात्रा करने वाले लोग इस ब्रिज को आसानी से पार करते हैं। दोस्तों, आउटर पे ही मुंबई की एसी लोकल से मुलाकात करते हुए हमारी palace queen humsafar अब पहुंच चुकी है वसई रोड रेलवे स्टेशन, जहां पे ट्रेन का अराइवल है 1 बजे का, और हम लोग यहां पे पहुंच चुके हैं। अब वसई रोड पे हमारी क्रॉसिंग होती है यशवंतपुर से बाड़मेर के बीच जा रही एसी एक्सप्रेस के साथ, जो अब तो LHB हो चुकी है, लेकिन तब ये ट्रेन ICF coaches की हुआ करती थी, यानी ICF राजधानी के कोचेज़ की हुआ करती थी, जिसमें यात्रा करने की मेरी बहुत इच्छा थी, पर मेरे यात्रा करने से पहले ही ये ट्रेन LHB हो गई। खैर, मैंने दर्शन एक्सप्रेस में यात्रा करके अपनी इच्छा को पूरा कर लिया, जो कि आज भी ICF rakes की है। तो अगर आप लोग वो जर्नी देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप उस जर्नी को ज़रूर देख सकते हैं।
तो चलिए अब यहाँ से हमारा सफ़र अलग हो जाता है। हम लोग वसई रोड से कल्याण करजत होते हुए बढ़ जाएंगे पुणे की ओर, और जो सामने की ओर जो ट्रैक जाएगा वो जाता है मुंबई शहर की ओर। मुंबई के सबर्बन स्टेशंस को स्किप करते हुए हमने देखा कि बहुत सारी क्राउड है मुंबई में, और ये तो पहले हमने केवल चीज़ें सुनी हुई थी, पर पहली बार इसे एक्सपीरियंस भी किया कि कितनी क्राउड है मुंबई के रेलवे स्टेशंस में लोकल ट्रेन का वेट करते समय। साथ में हमें मौका ये भी मिला कि हम लोग मुंबई की लोकल ट्रेन के साथ रेस कर पाएँ, एक छोटी सी। खैर इसे आप रेस तो नहीं कहेंगे क्योंकि लोकल ट्रेन को हर जगह रुकना होता है और हमारी palace queen humsafar का कोई स्टॉप है नहीं फ़िलहाल, करजत तक तो हमारी ट्रेन नहीं रुकती है। तो देखिए रेस शुरू हो चुकी है, हमारी ट्रेन ने एक्सेलरेट करना शुरू कर दिया है और मुंबई लोकल से भी लोग हमें हाथ हिला रहे हैं। काफ़ी अच्छा लगता है जब कभी रेस ऐसी देखने को मिलती है और यात्रा जो है बहुत इंटरेस्टिंग बन जाती है। आप लोग को ट्रेनों की रेस कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा।
दोस्तों अभी हम आ चुके हैं करजत जंक्शन और यहाँ पे दो बैंकर्स ट्रेन के पीछे अटैच किए जाएंगे जो कि इसे लोनावाला तक लेके जाएंगे, क्योंकि आगे से घाट सेक्शन शुरू होता है और खड़ी चढ़ाई के कारण दो बैंकर लोकोमोटिव करजत स्टेशन से लगाए जाते हैं।
दोस्तों यही है वो बैंकर लोकोमोटिव जो यूज़ किए जाते हैं ट्रेनों में पीछे की ओर लगा करके, ताकि जो आगे आने वाली खड़ी चढ़ाई है उसमें ट्रेन आसानी से चढ़ सके। इन्हीं को कहा जाता है बैंकर लोकोमोटिव। जब हमारी ट्रेन का करजत में अराइवल हो रहा था उस समय किसी ट्रेन का डिपार्चर हो रहा था, तो ये चीज़ें मैं आपको काफ़ी आसानी से दिखा पाया और समझा पाया। यहाँ पे कुर्ला शेड का WDS shunter locomotive खड़ा हुआ है, साथ में दो ब्रेकर वैन भी हैं।
और हमारी ट्रेन अब करजत रेलवे स्टेशन पहुंच चुकी है। और करजत की खास बात यह है कि यहाँ का जो वड़ा पाव है वो बहुत ही फेमस है। तो अगर आपको मौका मिलता है कभी वड़ा पाव ट्राई करने का तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और सुनने में तो यह आया है कि दिवाकर के वड़ा पाव सबसे ज़्यादा टेस्टी होते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा।
मुंबई हैदराबाद एक्सप्रेस।
जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था, करजत पार करते ही खड़ी चढ़ाई है, तो आप लोग देख सकते हैं हमारी ट्रेन ने अब चढ़ाई को चढ़ना शुरू कर दिया है। सामने लगा है WDP 4D locomotive और 19 डिब्बे की हमारी palace queen humsafar अब इस खड़ी चढ़ाई को चढ़ रही है। पीछे बैंकर लोकोमोटिव भी लगे हुए हैं, पर आप लोग अभी देख सकते हैं कि ट्रैक कैसे धीरे धीरे ऊपर की ओर उठते चले जा रहे हैं। और हम लोग भी अभी जब पीछे की ओर देखेंगे तो देखेंगे कितनी ऊंचाई हम चढ़ चुके हैं ऑलरेडी। देखिए हम लोग इतनी ऊंचाई ऑलरेडी अभी दोस्तों चढ़ चुके हैं और अभी बहुत चढ़ाई चढ़ना बाकी है। जो palace queen humsafar है उसका राजस्थान humsafar के साथ रेक शेयरिंग भी है, तो यही ट्रेन उदयपुर से दिल्ली सराय रोहिला के बीच में भी चलती है और यही ट्रेन उदयपुर से मैसूर के बीच में भी चलती है। काफ़ी चढ़ाई हम लोगों ने तय कर ली है और अब समय आ चुका है मुड़ने का और अपनी पोजीशन को वापस से संभालने का, क्योंकि आगे टनल वगैरह हमारा इंतज़ार कर रही है। अगर इस रूट में हमने मानसून में यात्रा की होती तो और मज़ा आता, पर बिना मानसून के भी रूट काफ़ी इंटरेस्टिंग था। तो एक बार मानसून में भी ज़रूर यात्रा करेंगे ताकि मैं आप लोग को लाइव एक्सपीरियंस करा पाऊँ गिरते हुए झरने का और खूबसूरत से इन पहाड़ों का। काफ़ी ऊपर आ चुके हैं हम चंद ही मिनटों में जब से हमारी ट्रेन चली है। आप देख सकते हैं कितनी हाइट है, हम लोग कितनी हाइट कवर कर चुके हैं और लगातार हम लोग चढ़ाई चढ़ ही रहे हैं। तो दोस्तों पहली सुरंग आ चुकी है और मैं चाहता हूं कि आप लोग इस सेक्शन को एंजॉय कीजिए, क्योंकि घाट सेक्शन में जो ट्रेन की आवाज़ होती है वो बहुत ही सुंदर लगती है और साथ में आप लोग नज़ारों को आसानी से एंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसे में ईयरफोन्स लगा लीजिए और एंजॉय कीजिए मेरे साथ इस जर्नी को।
लगातार सुरंगों से निकलती और चट्टान के कटाव में बनाए गए इन रास्तों से गुजरती palace queen humsafar हमारी आगे की ओर बढ़ रही है। दोस्तों, रास्ता बहुत ही सुंदर है, लेकिन मानसून में और भी खूबसूरत हो जाता है। तो ऐसे में एक कोशिश ज़रूर रहेगी कि मानसून में भी हम लोग इस रूट में यात्रा कर पाएँ। फिलहाल हमारी ट्रेन आगे की ओर बढ़ रही है और बहुत सारी सुरंग आती हैं इस रूट पे। और मैंने सुना है कि मानसून के समय पे यहाँ पे झरना भी गिरता है, मतलब पानी गिरता है इन सुरंगों के ऊपर से। तो उसे एक्सपीरियंस करने की बहुत इच्छा है, हो सकता है जल्द ही ये इच्छा पूरी हो। लॉकडाउन के समय पे आप लोग बोर हो रहे होंगे, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग को एक ये इंटरेस्टिंग जर्नी फिर से शेयर की जाए और अपने जर्नी एक्सपीरियंस को आपके साथ फिर से शेयर किया जाए। जो ये करजत से लोनावाला सेक्शन के बीच का जो घाट का हिस्सा है, बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों। मौका मिले तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपकी ट्रेन पुणे से मुंबई की ओर दिन में बढ़ रही है या मुंबई से पुणे की ओर दिन में बढ़ रही है तो सोइएगा मत, क्योंकि ये जो सेक्शन है ज़रूर आपको बहुत खुश करने वाला है।
दोस्तों अब से कुछ ही समय में हम लोग लोनावाला पहुंचने वाले हैं। यहीं पे बैंकर्स डिटैच कर दिए जाएंगे और फिर हम बढ़ चलेंगे पुणे की ओर। बैंकर्स इसलिए लगाए जाते हैं ताकि ट्रेन को चढ़ाई चढ़ते समय और सपोर्ट मिल सके उनके पीछे से और कपलिंग वगैरह भी ना। हम लोग पहुंच चुके हैं लोनावाला और चलिए देखते हैं अराइवल। दोस्तों फिलहाल है अभी हम लोग पुणे जंक्शन के आउटर में और ट्रेन कुछ ही समय में पुणे जंक्शन पहुंचने वाली है। तो अब से कुछ ही समय में हम लोग पुणे के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे शायद पहुंचने वाले हैं। तो चलिए पुणे चलते हैं।
दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो जाने के कारण मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पार्ट 2 में आप लोग से फिर मुलाकात होगी, जिसमें हम लोग देखेंगे पुणे से बेंगलोर तक की जर्नी और हम लोग पार करेंगे खूबसूरत छिंदवाने घाट को, और आप लोग साउथ की जर्नी भी देखेंगे और फूड वगैरह का रिव्यू भी आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कौन सी जर्नीज़ को आप फिर से देखना चाहते हैं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, और वोट करने के लिए इंस्टाग्राम में पर्सनल में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कि आप कौन सी जर्नी को फिर से देखना चाहते हैं इस नए साल में। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है the train गुरु, आप फॉलो कर सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं और पर्सनली मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे आने वाले वीडियोज़ में, तब तक ख्याल रखिएगा आप लोग अपना। जय हिंद दोस्तों।
मेरी ट्रैवलिंग अपडेट्स के लिए और मुझसे करीब से जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे ही और बहुत सारे वीडियोस मिलते रहें। Thanks for watching.